Principles of Systematics module 132, paired T-test. Paired T-test हम उस वक्त अप्लाई करते हैं जब हमने दो सैंपल्स के मीन्स को कंपेयर करना हो और हमारे पास एंटिटीज सेम हो, यानी जिस सैंपल का डाटा हमने पहले कलेक्ट किया उसी सैंपल का डाटा हमने बाद में भी कलेक्ट किया और हम ये कंपेयर करना चाहते हैं कि पहले जो हमारे पास रिजल्ट्स आए उसके मीन में और बाद में जो रिजल्ट्स थे उसके मीन में कोई स्टैटिस्टिकली सिग्निफिकेंट डिफरेंस मौजूद है या नहीं है। इस स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो इस स्लाइड के अंदर हमारे पास दो सैंपल्स हैं, एक एक्स सैंपल है और एक वाई सैंपल है। यानी पहले हमने जब डाटा रिकॉर्ड किया उसको हमने एक्स का नाम दिया और बाद में इन्हीं सैंपल्स का जब डाटा कलेक्ट किया तो उसको हमने वाई का नाम दिया। अब जो पहले हमारे पास डाटा आया वो 9, 12, 13, 20 और 5 वैल्यूज आई। उसके बाद हमारे पास बाद में इन्हीं का जब हमने डाटा कलेक्ट किया तो हमारे पास जो आंसर्स आए 12, 14, 19, 25 एंड 10। ये हम ये कह सकते हैं कि ट्रेनिंग से पहले का स्टूडेंट्स का स्कोर और ट्रेनिंग के बाद जो स्टूडेंट्स का स्कोर। अब हम इसको कंपेयर करना चाहते हैं तो दोनों के अंदर जो डिफरेंस आया उसको हमने डी से रिप्रेजेंट किया। तो यहां पे देखें कि जो हमारे पास डिफरेंसेस आए minus three, minus two, minus six, minus five and minus five. उसके बाद ये जो डिफरेंस आया इस डिफरेंस का हमने स्क्वायर ले लिया। स्क्वायर लेने के बाद इन सब का हमने समेशन डी स्क्वायर, इन सब का हमने सम कर लिया। अब जो Paired T-test है, Paired T-test के लिए हमारे पास जो फार्मूला है वो डी बार, डी बार क्या है, ये बेसिकली जो हमारे पास दोनों जो सैंपल्स थे उसका जो डिफरेंस है उसका मीन डी बार कहलाता है। और उसके बाद सिग्मा स्क्वायर डी, ये वेरिएंस है, एन यहाँ पे नंबर है। अब हमने जब वेरिएंस निकाला तो वेरिएंस हमारे पास आया 20.34। ये वेरिएंस का फॉर्मूला है। इस वेरिएंस के फॉर्मूले के अंदर जब हमने वैल्यूज पुट की तो हमारा जो आंसर आया वो 20.34 है। उसके बाद डी बार हमारे पास 4.2 आया। उसके बाद वेरिएंस और डी बार और एन की जो वैल्यूज हैं इन तमाम वैल्यूज को हमने टी टेस्ट यानी Paired T-test का जो फार्मूला था उसके अंदर पुट किया। उसके अंदर पुट करने से हमारे पास जो टी की वैल्यू आई वो आई माइनस टू पॉइंट ज़ीरो एट। ये जो हमारे पास वैल्यू आई है इसको हम टी कैलकुलेटेड कहते हैं क्योंकि ये हमने खुद कैलकुलेट की है।
अब जो Paired T-test होता है, Paired T-test के अंदर क्योंकि पेयर्ड ऑब्जर्वेशंस होती हैं, इस वजह से इसके अंदर जितनी भी पेयर्ड ऑब्जर्वेशन है उसमें से हम माइनस वन करें तो हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम आ जाता है। अब यहाँ पे क्योंकि पांच पेयर्ड ऑब्जर्वेशंस थी तो n माइनस वन फोर हुआ, तो इसका मतलब है यहाँ पे जो डिग्री ऑफ फ्रीडम है वो फोर है। जो इंडिपेंडेंट टी टेस्ट है उसके अंदर अलहदा अलहदा दोनों सैंपल्स का डिग्री ऑफ फ्रीडम निकाला जाता है, फिर उसको ऐड किया जाता है, जबकि इस केस के अंदर क्योंकि पेयर्ड ऑब्जर्वेशंस हैं इसी वजह से एक ही डिग्री ऑफ फ्रीडम आता है। अब जो कैलकुलेटेड वैल्यू है वो है माइनस टू पॉइंट ज़ीरो एट, जबकि जो टेबल की वैल्यू है वो है टू पॉइंट सेवन सेवन। अब यहाँ पे हमने साइन को इग्नोर किया, हमारी जो टेबल की वैल्यू है वो बड़ी है और जो हमारा आंसर आया है, जो कैलकुलेटेड वैल्यू है वो छोटी है। इसका मतलब ये हुआ कि जिन सैंपल्स को हमने कंपेयर किया उनके अंदर स्टैटिस्टिकली सिग्निफिकेंट डिफरेंस मौजूद नहीं है। तो इस तरीके से Paired T-test के जरिए से हमने ये मालूम कर लिया कि जो ट्रेनिंग से पहले और ट्रेनिंग के बाद जो स्कोर है उसके अंदर स्टैटिस्टिकल डिफरेंस मौजूद है या नहीं है। तो Paired T-test हम उस वक्त अप्लाई करते हैं जब हमने दो सैंपल्स के मीन्स को कंपेयर करना हो और हमारे पास जो ऑब्जर्वेशंस हैं वो पेयर्ड हों। उसके अलावा इसमें हम जो हमारा पहला स्कोर होता है या बाद में जो स्कोर होता है उसका हम डिफरेंस निकालते हैं, उसके बाद उस डिफरेंस का हम स्क्वायर निकालते हैं, उसके बाद वेरिएंस और D bar, D bar N और वेरिएंस की वैल्यूज जो है हम टी टेस्ट के फॉर्मूले के अंदर पुट करते हैं और हमारे पास कैलकुलेटेड वैल्यू आ जाती है। बाद में ये जो कैलकुलेटेड वैल्यू है इसको स्टैंडर्ड वैल्यू से कंपेयर करके हम ये पता चलाते हैं कि स्टैटिस्टिकल डिफरेंस मौजूद है या फिर नहीं है। तो इस केस के अंदर हमने देखा कि दोनों जो वैल्यूज हैं पहली और बाद में, उसके जो मीन के अंदर स्टैटिस्टिकल डिफरेंस मौजूद नहीं है।